हेलो दोस्तों, ROOFTop Goat Farm पर आप सभी का स्वागत है। इस प्लेटफॉर्म के ज़रिए हम बकरी पालक भाइयों तक बकरी पालन की सही, सटीक और साइंटिफिक ट्रेनिंग निःशुल्क पहुँचाने की कोशिश करते हैं, जिससे हमारे बकरी पालक भाइयों का कम समय में अधिक लाभ हो सके। फ्री ट्रेनिंग सीरीज़ में इस वीडियो में हम जानेंगे वो कौन सी दवा है जिसके चंद बूंद से बकरी पालन में बकरियों को ठंड से लड़ने की ताकत मिल जाती है। सर्दी, ज़ुकाम, बुखार, नज़ला ऐसी चीज़ों से पशु बचा रहता है। बकरी पालन में सर्दियाँ आने से पहले अगर हमने पशुओं के रख रखाव का सही प्रबंध नहीं किया तो हमारे पशु तनाव में आ जाएँगे। अगर उनकी इम्यूनिटी डाउन होगी तो वो जल्दी बीमारी का शिकार भी बन जाएँगे। कई बार हमारे नए पशुपालक भाई से ये भूल या लापरवाही हो जाती है कि वो पशुओं में होने वाले सर्दी, ज़ुकाम, बुखार, नज़ले को काफ़ी लाइट या हल्के में ले लेता है, उसका सही समय पे या सही तरीके से उपचार नहीं करता, जिसकी वजह से ये छोटी मोटी बीमारियाँ आगे जाके विकराल निमोनिया पीपीआर का रूप धारण कर लेती हैं। सर्दियों के मौसम में हमें रोज़ अपने पशु की नाक देखनी चाहिए, कहीं पानी तो नहीं आ रहा, कान गर्म तो नहीं है, मुंह से कोई झाग वगैरह तो नहीं आ रहा, पशु सही तरह से सांस ले पा रहा या नहीं। इनमें से कोई सा भी सिम्टम्स हमें अपने पशु में दिखाई दे तो हमें फ़ौरन इस होम्योपैथिक दवा का प्रयोग करना चाहिए। एकोनाइट 200 पोटेंसी में हमें अपने फार्म के ऊपर ठंडियों में ज़रूर रखना चाहिए। एकोनाइट का प्रयोग हम पशुओं की आँख नाक से पानी आने पर या सर्दी, ज़ुकाम, बुखार, नज़ले इत्यादि की स्थिति में करते हैं। एकोनाइट के प्रयोग मात्र से ही हमारे पशुओं का सर्दी का मौसम बड़ी आसानी से निकल जाता है। उन्हें कोई विशेष बड़ी बीमारियों से लड़ना नहीं पड़ता। इसकी मदद से उनकी इम्यूनिटी भी बूस्ट हो जाती है। इसको हम बड़ी आसानी से चंद बूंद पशुओं की जीभ के ऊपर गिरा देते हैं और पशु रिकवर हो जाता है। पशु अपनी जीभ को अच्छी तरह चाट लेता है। इस तरह ये दवा उनके पेट तक पहुँच जाती है। Homeopathy का ना ही कोई साइड इफ़ेक्ट है, ना कोई हमें इंजेक्शन पशु को लगाना है, ना कोई ड्रेंचिंग निमोनिया का खतरा हमारे ऊपर है। एकोनाइट होम्योपैथिक दवा की कुछ बूंदों से ही हमारा पशु ठंड से लड़ने के लिए तैयार हो जाता है। इसे हम गाभिन पशुओं को भी दे सकते हैं और अपने छोटे बच्चों को भी बड़ी आसानी से पिला सकते हैं।
आशा करता हूँ हमारे द्वारा दी गई इस प्रैक्टिकल जानकारी से आप संतुष्ट होंगे। इसी तरह की प्रैक्टिकल जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे पशुपालक भाइयों तक शेयर भी करें, जिससे हम आप तक बकरी पालन की सही जानकारी फ्री ऑफ कॉस्ट पहुंचाते रहें। Thanks for watching. Please like, share and comment.